Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के वीडियो में हम कवर करेंगे फ़िफ्थ ऑफ जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। सो गाइस, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Current Affairs काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो डेली आप लोग ज़रूर फॉलो करें और इसका आपको जो रिवीजन है वो आपको टेलीग्राम पर मिलता है, जहाँ पर हम क्विज फॉर्म में हर एक दिन का जो Current Affairs है उसको रिवाइज़ भी करते हैं और आपको वीकली भी रिवीजन दिया जाता है, मंथली भी आप रिवाइज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे तरीके से अपने Current Affairs को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो बने रहें logicpathshala चैनल पे, जुड़े रहें आप बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस को देखने के लिए। तो चलिए आज ये क्लास की शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। आज देखिए क्या है, when you get tired learn to rest not quit. देखिए कभी-कभी हमें लगता है कि कोई भी हम काम कर रहे हैं तो हम उससे थक जाते हैं कि बहुत हो गया, या हम उससे ऊब जाते हैं कि नहीं हमसे नहीं होगा। तो कभी भी अगर आप थक गए हो, टायर्ड फील कर रहे हो, तो आप थोड़ा सा रेस्ट लो, थोड़ा सा ब्रेक लो, लेकिन क्विट मत करो। क्योंकि देखिए अगर आपने कोई भी काम क्विट कर दिया तो वो, जो भी आपने सोचा होगा कि हाँ इसे कंप्लीट करोगे वो कभी कंप्लीट नहीं हो पाएगा अगर आप उसे क्विट कर दोगे। बिल्कुल आप ब्रेक ले सकते हो, ऐसा नहीं है कि हाँ, ब्रेक, मतलब ब्रेक की ज़रूरत नहीं होती, ब्रेक की ज़रूरत हर किसी को होती है। सो आप रेस्ट करें, आराम से अपने माइंड को रिलैक्स करें, फिर से एक नई शुरुआत के साथ, एक नई माइंड के साथ काम की शुरुआत करें। तो चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज देखिए हमें डे पढ़ना है वर्ल्ड ब्रेल डे, जो कि आपका आता है फोर्थ ऑफ जनवरी को। तो हर साल ये फोर्थ जनवरी को सेलिब्रेट होता है। इस दिन देखिए बर्थ एनिवर्सरी होती है लुइस ब्रेल की, जिन्होंने ब्रेल लिपि की इन्वेंशन किया था। देखो ब्रेल लिपि क्या होती है, जिन, जिसको, ऐसे पीपल्स जिनको विजुअल डिसेबिलिटीज़ होती हैं, मतलब उनको देखने में दिक्कत होती है, तो उनके लिए एक, जो पढ़ने की लिपि होती है उसे ब्रेल लिपि कहते हैं, जो कि नेत्रहीन लोगों के द्वारा यूज़ करी जाती है ताकि वो पढ़ सके, कम्युनिकेट कर सके। तो उसी को ही इन्वेंट किया था लुइस ब्रेल ने और इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी के दिन इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। तो याद रखिएगा ये दिन कब आता है क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहले क्वेश्चन में देखिए हमसे पूछा गया है, इन जनवरी 2022 which country took over the G twenty presidency. भाई देखो 2022 में किस देश के पास जी सेवन की प्रेसिडेंसी का पदभार रहेगा, तो कौन सी कंट्री है, ये है आपकी जर्मनी। तो जर्मनी के पास इसकी प्रेसिडेंसी रहेगी। ये जो जी सेवन समिट होगा ये 26 से लेके 28 ऑफ जून तक चलेगा 2022 तक। जी सेवन देखो नाम में ही आ रहा है सेवन, यानी ये ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज़ हैं जिसमें आपका यूएस है, कनाडा है, जापान, फ्रांस, यूके, इटली और जर्मनी। तो ये सभी कंट्रीज़ हैं जी सेवन में शामिल हैं। और देखिए इसमें बात आई थी देखिए जर्मनी की, तो जर्मनी जो है वो सेकंड लार्जेस्ट डोनर है in the Covax vaccination alliance में, जिसने सबसे ज़्यादा जो वैक्सीन है उसको डोनेट किया है। तो ध्यान रखिएगा किसके पास रहेगी प्रेसिडेंसी, जर्मनी के पास। देखो मैंने अभी आपको हाल ही में बताया था एक यूरोपियन यूनियन की जो प्रेसिडेंसी रहेगी वो किसके पास रहेगी, तो इसका आंसर आप लोग मुझे बताइए जल्दी से। बिल्कुल, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो ये ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी देखिए हाल ही में जो इजिप्ट देश है इसके बारे में आपको याद होगा, इससे एक न्यूज़ आई थी कि ये चौथा जो है वो नया मेंबर बना है किसका, न्यू डेवलपमेंट बैंक का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, जी सेवन के साथ साथ हम जी ट्वेंटी पे भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बन सकता है। जो जी ट्वेंटी की कॉन्फ्रेंस हुई थी 2021 की, इसकी, इसकी जो मेज़बानी है इसे होस्ट किस कंट्री ने किया था, तो इसे किया था इटली ने होस्ट। वहीं बात करें 2022 में इसे कौन होस्ट करेगा, तो इसे 2022 में करेगा इंडोनेशिया होस्ट। और 2023 की बात करते हैं तो इंडिया के द्वारा इसे 2023 में होस्ट किया जाएगा। वहीं बात करते हैं हम कॉप यानी आपकी जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है, अगर इसकी बात करते हैं तो कॉप 26 की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इसका आयोजन हुआ था आपका ग्लासगो स्कॉटलैंड में। ये इसके बाद की बात करते हैं कॉप 27, इसका जो आयोजन होगा वो 2022 में होगा और ये कहाँ पे होगा, तो ये इजिप्ट में होगा। इसके बाद जो कॉप 28 है इसका आयोजन होगा 2023 में और कौन सी कंट्री इसे होस्ट करेगी, तो यूएई से होस्ट करेगी। तो देखो मैंने आपको काफ़ी सारे कॉन्फ्रेंसेस के बारे में इसलिए बताया है क्योंकि यहाँ से आपका डेफिनेटली एक क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, तो ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, India has invited a total of how many nations to participate in the multinational naval exercise जिसका नाम है मिलान। तो ये जो एक्सरसाइज है देखिए ये होगी विशाखापट्टनम में और ये 25 फरवरी से ये शुरू हो जाएगी। तो इंडिया के द्वारा टोटल कितने नेशंस को इसमें इनवाइट किया गया है, तो देखिए आंसर हो जाएगा 46। यहाँ पे आपको दिख ही रहा है कि एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, यानी इसमें मल्टीनेशनल मतलब काफ़ी सारी जो कंट्रीज है इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। और इसकी जो थीम है, the theme of this edition जो कि मिलान की क्या है, कम्युनिटी कोहिजियन एंड कोलैबोरेशन। 2020 में देखिए जो एक्सरसाइज है वो कैंसिल हो गई थी ड्यू टू द कोविड के वजह से, और यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो पहली बार इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेगा। तो देखिए ये ध्यान रखिएगा ये कौन सी एक्सरसाइज है, ये है मिलान एक्सरसाइज।
जो कि 1995 से शुरू हुई थी। और ये जब शुरू हुई थी तब आ, आ, ये जो कंट्रीज़ हैं वो उनकी नेवीज़ के बीच में शुरू हुई थी और इससे पहले ये पोर्ट ब्लेयर में होती थी एक्सरसाइज, लेकिन नाउ इसको शिफ्ट करके विशाखापट्टनम में कर दिया क्योंकि वहाँ पे मोर स्पेस है, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इसलिए। और 2020 में जो हमने बोला था इसमें 40 कंट्रीज़ को इनवाइट किया गया था, बट ये एक्सरसाइज जो है वो नहीं हुई थी। देखिए बात करते हैं हम कुछ और एक्सरसाइज की जो कि आपके 2021 में हुए थे, इससे हमारे क्विक रिवीजन हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम वज्र प्रहार एक्सरसाइज की। पहली बात ये कौन-कौन से देश के बीच में होती है, तो ये इंडिया और यूएसए के बीच में होती है। इस बार जो इसका एडिशन हुआ वो हुआ ग्यारहवां एडिशन। अच्छा ये कहाँ पे हुई, तो ये हिमाचल प्रदेश के बकलो डिस्ट्रिक्ट में इस एक्सरसाइज को कराया गया था। तो पहली बात ये आपको ध्यान रखनी है। अगली एक्सरसाइज देखिए है खंजर एक्सरसाइज। तो ये होती है इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। अच्छा इस बार कौन सा एडिशन हुआ है, तो 2021 में इसका एट्थ एडिशन हुआ है और ये किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक में इसका आयोजन किया गया। सेकंड आपको ये ध्यान रखनी है। बात करते हैं तीसरे एक्सरसाइज के जिसका नाम है वरुण। तो जो वरुण एक्सरसाइज है ये इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है। 21 में इसका जो एडिशन हुआ है वो नाइनटीन्थ एडिशन हुआ और इसे कहाँ पे कंडक्ट कराया गया, तो इसे अरेबियन सी यानी अरब सागर में ये जो एक्सरसाइज है इसको कंडक्ट कराया गया। नेक्स्ट एक्सरसाइज का नाम है दस्तलिक। तो जो दस्तलिक एक्सरसाइज है ये इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में होती है। बात करते हैं इसका कौन सा एडिशन हुआ है, तो देखिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका सेकंड एडिशन हुआ और ये हुआ उत्तराखंड के चौबटिया में। इसके पहले एडिशन के बारे में भी ध्यान रखो, जो पहला एडिशन हुआ था वो ताशकंद में हुआ था 2019 में। तो फ्रेंड्स ये अभी कुछ एक्सरसाइज हुई हैं 2021 की जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अगले पे। क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए Reliance new energy solar limited ने एक्वायर करा है how many percent equity in Wilson renewable energy limited. तो कितने प्रतिशत की इक्विटी हासिल कर ली है? करेक्ट आंसर इज 25.90% की। और इसको जो खरीदा गया है टोटल 1583 करोड़ रुपए में ये जो इक्विटी है, ये जो शेयर है वो रिलायंस न्यू एनर्जी के द्वारा एक्वायर किया गया है। तो इस ट्रांजैक्शन के साथ देखिए जो आर एन ई एस एल है और जो अदर ग्रुप्स हैं उनका जो स्टेक रह गया वो 40% का हो गया है और बाकी आपका जो है कुछ परसेंट है वो किसका है, रिलायंस न्यू एनर्जी सोलर का है। तो Reliance new energy solar limited जो है न्यूली इनकॉर्पोरेटेड एंटिटी है that does not offer any product और सर्विसेज इन इंडिया। ठीक है, जो किसी भी प्रकार की कोई उत्पाद या सेवाओं की अभी पेशकश नहीं करती है। तो सिंपली बस आपको इस क्वेश्चन से ध्यान रखना है कि कितना परसेंट का जो एंटिटी है वो एक्वायर किया गया है रिलायंस न्यू एनर्जी लिमिटेड के द्वारा। तो आप लोग को इतना क्वेश्चन से ध्यान रखना है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has achieved its highest ever monthly exports of how many billion dollars in December 2021। तो अभी देखिए ministry of commerce and industry की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें ये बताया गया है कि इंडिया ने दिसंबर 2021 में कितने अरब डॉलर का जो मासिक निर्यात है वो हासिल किया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा point three sorry thirty seven billion dollar. तो थर्टी सेवन बिलियन डॉलर का जो एक्सपोर्ट है वो इंडिया के द्वारा दिसंबर महीने में किया गया है। अच्छा, मैंने आपको एक मिनिस्ट्री यहाँ पे बताई, कौन सी? कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री। तो ये मिनिस्ट्री किसके पास है? तो ये ध्यान होना चाहिए आपके, आपको ये मिनिस्ट्री है पीयूष गोयल जी के पास। इसी में देखो उत्तर प्रदेश जो है वो one of the best performing state रहा in the terms of one district one product scheme. और ये जो स्कीम है जो कि इसमें क्या देखो पूरी तरीके से फोकस किया जाता है इकोनॉमी, जो भी स्टेट की इकोनॉमी है उसको बूस्टअप करने के लिए। तो ये भी आप लोग से पूछ सकते हैं कि इस स्कीम के तहत कौन सा स्टेट जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट रहा, तब आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। इसके बाद बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में बोला गया है कि कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने लॉन्च किया है single platform N E A T NEET three point zero. तो किस मंत्रालय ने इसे किया है? तो देखिए मंत्रालय का जो नाम है वो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। अच्छा, इस टाइम किसके पास है मिनिस्ट्री? राइट, धर्मेंद्र प्रधान जी के पास है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो इन्होंने इसे लॉन्च किया। अब ये जो प्लेटफॉर्म है, क्या है ये प्लेटफॉर्म? सबसे पहले नीट की फुल फॉर्म देख लीजिए, national educational alliance for technology. तो इसमें 12 लाख स्टूडेंट्स यहाँ पर रिसीव करेंगे फ्री में ed tech course coupons over जो कि 253 करोड़ रुपीस का है। तो देखो इसमें ना टेक्नोलॉजी के ऊपर जो कोर्सेज है ना स्टूडेंट्स को वो प्रोवाइड करे जाएँगे कि उनको एक प्लेटफॉर्म मिल सके जहाँ पर उनको एक अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, एक मंच मिलेगा जहाँ पर ये टेक्नोलॉजी या ये कोर्स वो हासिल कर सकती हैं। तो उसी के लिए ये एक प्लेटफॉर्म है जिसको जो है वो शुरू किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। अच्छा, एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने अभी एक कैंपेन भी शुरू किया, 100 दिन का एक रीडिंग कैंपेन था जिसका नाम है पढ़े भारत, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया the centre for research and innovation in artificial intelligence setup कहाँ पर? आईआईटी हैदराबाद में। तो ये दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, to enable small value digital payments in offline mode using card wallet, कि कार्ड वॉलेट या जितने भी मोबाइल डिवाइस हैं इनका उपयोग करके जो ऑफलाइन मोड में हम छोटे-छोटे डिजिटल हाँ, वैल्यूज़ के जो भुगतान करते हैं उनको सक्षम करने के लिए किस सरकारी निकाय ने रूपरेखा एक तैयार करी है? तो ये रूपरेखा तैयार करी है किसके, किसने? आरबीआई ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो इस नई पेमेंट सिस्टम के अकॉर्डिंग देखिए जो ऑपरेटर हैं वो केवल अपने फेस टू फेस मोड में जो है वो ऑफलाइन पेमेंट्स की अनुमति देंगे कि जब आप मान लीजिए पेमेंट्स करना चाहते हो तो वो आप फेस टू फेस मोड में कर सकते हो। Such payment that will happen without the use of internet, मतलब इसमें आपको कोई इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कोई टेलीकॉम नेटवर्क की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसमें आपकी जो लिमिट रखी गई है वो 200 पर ट्रांजेक्शन रखी गई है, ठीक है। तो इतने के लिए आपको किसी नेटवर्क की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप easily face to face mode में ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है देखिए अगला, हैदराबाद में हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योगा एकेडमी की आधारशिला किसने रखी है? तो ये आधारशिला रखी है सर्वानंदा सोनोवाल जी ने। अच्छा, सर्वानंदा सोनोवाल जी के पास कौन सी मिनिस्ट्री है? तो इस टाइम के इनके पास है आयुष मिनिस्ट्री है। तो इन्होंने इसकी आधारशिला रखी। ये जो एकेडमी है इसमें देखो आयुर्वेदिक कंसल्टेशंस ऑफर किया जाएगा और इसके साथ साथ जो थेरेपेटिक ट्रीटमेंट्स हैं वो यहाँ पे प्रोवाइड करे जाएंगे। साथ ही साथ में इसमें डॉर्मेट्री, डॉर्मेट्री का मतलब होता है छात्रावास, जिसे आप एक तरीके से हॉस्टल भी समझ सकते हैं, उसकी सुविधा भी यहाँ पर प्रदान करी जाएगी। तो ये जो हार्टफुल एकेडमी है इसको रजिस्टर किया जाएगा with the yoga certification board के साथ as a leading yoga institute, जिससे क्या रहेगा एक तरीके से योगा इंस्टीट्यूशन रहेगा जहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ों के बारे में सीख सकते हो, नई नई जानकारियाँ हासिल कर सकते हो, एज वेल एज वहाँ पे आपको जो छात्रावास है डॉर्मेट्री की सुविधा भी मिलेगी। तो ध्यान रखिएगा इसको सर्वानंदा सोनोवाल जी ने इसको जो है वो क्या किया, इसकी आधारशिला रखी है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किए हैं how many project जिनकी कीमत है एट एटीन हंड्रेड फिफ्टी करोड़ रुपए की, और कहाँ पर? मणिपुर में। तो मणिपुर में इतनी धनराशि की कितनी परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो आंसर हो जाएगा तेरह। अच्छा, क्वेश्चन ऐसे भी तो बन सकता है कि बताओ इसका उद्घाटन किसने किया, राइट, ऐसे भी बन सकता है। तो मोदी जी ने जो है वो इसका उद्घाटन किया है।
इसमें देखो 280 करोड़ रुपए के वाटर ट्रांसमिशन सिस्टम है, इसके साथ साथ मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट है जो कि इम्फाल सिटी में जो ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई है उसको प्रोवाइड करेंगे। ऑल्सो इन्होंने इनॉग्रेट किया है स्टील ब्रिज बिल्ट जो कि बराक रिवर के ऊपर बनेगा। इसके अलावा बात करते हैं कुछ मोदी जी ने हाल फिलहाल में देखिए कुछ बहुत सारी चीज़ों को भी लॉन्च किया है, जैसे आपको याद होगा गंगा एक्सप्रेसवे। मैंने आपको बहुत बार बताया कि गंगा एक्सप्रेसवे का उद्घाटन कहाँ पे किया गया, तो ध्यान रखेंगे शाहजहाँपुर में किया गया है। इसके अलावा मोदी जी ने आधारशिला रखी है पाँच नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट्स की, जिसकी जो कॉस्ट है वो लगभग 1700 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की है, बट कभी कॉस्ट से क्वेश्चन नहीं बनेगा, सो ध्यान डोंट वरी। और इसके अलावा कुछ मोबाइल टावर्स को भी मणिपुर में बिल्टअप किया जाएगा और state state of the art cancer hospital Imphal में इसकी भी आधारशिला रखी गई है मोदी जी के द्वारा। तो ये कुछ काफ़ी सारे प्रोजेक्ट हैं जो कि मणिपुर में स्टार्ट किए गए हैं। बात करते हैं मणिपुर स्टेट की। देखो ये है मणिपुर आपका, जिसमें नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट है सिक्सटीन। यहाँ पे लोकसभा की सीटें हैं दो, राज्यसभा की सीटें हैं एक। यहाँ का स्टेट एनिमल है शंघाई, स्टेट बर्ड है ह्यूमस फीजेंट और केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वर्ल्ड का अकेला ओनली ऐसा नेशनल पार्क है जो कैसा है, फ्लोटिंग यानी तैरता हुआ नेशनल पार्क है। पूछ सकते हैं कि ये कौन से लेक पर है, तो ध्यान रखेंगे ये लोकटक लेक पर बना हुआ है, यानी लोकटक झील पर। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये मणिपुर से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज़रूर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगले पे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है विच स्टेट जिसने कोलैब किया है with the Indian School of Business के साथ मिलकर to empower the state's forest economy. तो कौन सा स्टेट है, तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर झारखंड। तो देखिए झारखंड जो झारखंड है उसने यहाँ पर इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के साथ कोलैब किया। तो ये जो इनिशिएटिव है, ये जो पार्टनरशिप शुरू हुई है, ये लोकल कम्युनिटी जो है वहाँ की और जो इंडस्ट्री लीडर्स हैं उनके बीच में एक साझेदारी है। रिसर्चर्स यहाँ पर बहुत सारे एक्शन प्लान को भी प्रिपेयर कर रहे हैं, starting with creating incentive for local communities, जिससे क्या होगा, बहुत सारे देखो रास्ते खुलेंगे, है ना, कि किस तरीके से हम जो फॉरेस्ट इकोनॉमी है स्टेट की उसको मजबूत कर सकते हैं, उसको आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये पार्टनरशिप में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। बात करते हैं यहाँ पर झारखंड स्टेट की, जहाँ पर लोकसभा की सीटें हैं फोर्टीन, राज्यसभा की सीटें हैं सिक्स। झारखंड से इम्पॉर्टेंट है सोहराई खोबर पेंटिंग, जिसको जीआई टैग दिया गया है।
और यहाँ पे नेशनल पार्क देखिए कौन से हैं, इम्पॉर्टेंट में पूछ लेते हैं। एक तो Betla national park, Hazaribagh wildlife sanctuary ध्यान रखो, और पलामू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आप झारखंड से ध्यान रखिएगा। अच्छा, हाल ही फिलहाल में झारखंड से आपको एक स्कीम तो ज़रूर याद होगी क्योंकि अभी भी हाल फिलहाल की ही है, जिसका नाम है सहाय। तो सहाय स्कीम जो शुरू करी थी वो झारखंड के चीफ मिनिस्टर के द्वारा की गई थी। इसके अलावा झारखंड की सरकार के द्वारा एक, एक पोर्टल शुरू किया गया था जिसका नाम है हमार अपन बजट वेब पोर्टल, जिसमें जो 2022-23 का बजट है लोग उसमें अपने सजेशन दे सकते हैं बजट के लिए। झारखंड की सरकार के द्वारा देखिए कुछ टाइम पहले ना एक एप्लीकेशन शुरू करी गई थी जिसका नाम है अमृत वाहिनी एप्लीकेशन, और ये जो हॉस्पिटल बेड्स हैं उसकी बुकिंग के लिए, क्योंकि उस टाइम पे कोविड बहुत ज़्यादा चरम सीमा पे था, तो कोविड बेड्स को उसके समय जो हॉस्पिटल बेड्स हैं उनकी बुकिंग के लिए झारखंड की सरकार ने इस जो एप्लीकेशन है इसको लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, who has taken over a new director general of national mission of clean Ganga ministry of Jal Shakti. तो जल शक्ति मंत्रालय के स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के नए महानिदेशक के का जो पदभार है वो किसने संभाला है? Correct answer is G Ashok Kumar ने ये पदभार संभाला है। अ, ये देखिए ऑल्सो सर्व करते हैं as a mission director for the national water mission. He works Jal Shakti Abhiyan catch the rain. तो ये कैंपेन जो था इसके लिए भी उन्होंने वर्क किया था, जिसमें 9.5 लाख से ज़्यादा का जो जल संरक्षण ऐसी स्ट्रक्चर्स है ना उनको मंजूरी दी गई थी हमारी कंट्री में। तो नेम इनका इम्पॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है देखिए friends, who has been appointed as a secretary in the department of drinking water and sanitation under the Jal Shakti ministry. तो पेयजल और स्वच्छता विभाग में सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? The answer is Vini Mahajan. अच्छा, विनी महाजन का नाम आपने कुछ टाइम पहले भी सुना होगा, बिल्कुल इसलिए सुना होगा कि पंजाब के चीफ सेक्रेटरी पद पर अपॉइंट हुई थी 26 जून 2022 में, 2020 में। और महाजन जो है, महाजन जी सर्व, इन्होंने एज अ जॉइंट सेक्रेटरी भी सर्व किया है प्राइम मिनिस्टर के, संयुक्त सचिव के रूप में भी इन्होंने 2007 से लेके 2012 तक काम किया। तो ध्यान रखेंगे इनको अपॉइंट किया गया। तो यहाँ पर हम कुछ अपॉइंटमेंट्स के बारे में देखते हैं, जैसे कि देखिए राहुल द्रविड़ जो कि हेड कोच अपॉइंट हुए Indian men cricket team BCCI के द्वारा। अरुण चावला को न्यू डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है फिकी का। पार्थ सतपथी जो कि इंडिया के एम्बेसडर बनी है हंगरी में। संजय भट्टाचार्य जो कि इंडिया के एम्बेसडर बनी है स्विट्ज़रलैंड कंट्री में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एस एच शर्मा जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ, बताना है कि इनका संबंध कौन से क्षेत्र से है, तो इनका संबंध जो है वो डिफेंस से है। तो आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो देखिए Indian navy's nineteen seventy one Indo Pakistan war veteran है ये, जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है at age of hundred. He was the flag officer commanding Eastern Fleet. जब 1971 की वॉर चल रही थी तो ये ईस्टर्न फ्लीट, जो कमांडिंग ईस्टर्न फ्लीट है उसके फ्लैग ऑफिसर थे। ऑल्सो इन्होंने सर्व किया है as a flag officer commanding in chief के पद पर। तो सिंपली आप लोगों से इनका क्षेत्र पूछेंगे कि कौन से फील्ड से ये संबंधित है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, three time Olympic winner Victor Saneyev, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। यहाँ पर हमें बताना है कि इनका संबंध कौन से स्पोर्ट्स से है। तो यहाँ पे आप स्पोर्ट्स के नाम देख सकते हैं, तो इनका जो संबंध है वो है ट्रिपल जंप से। तो नेम इनका भी ध्यान रखिए, जो फेमस पर्सनालिटीज़ होते हैं ना उनके निधन से भी क्वेश्चन आपका बन जाता है। सानियेव का जन्म देखिए जॉर्जिया में हुआ था और उन्होंने तीन बार ओलंपिक गोल्ड मेडल जीते हैं, जो कि मैक्सिको सिटी में हुए थे 1968 में, फिर Munich 1972 and then Montreal 1976। 1980 Olympics में इन्होंने सिल्वर मेडल क्लेम किया था। ऑल्सो इन्होंने यूरोपियन चैम्पियनशिप्स को भी जीता है 1969 और 74 में। तो ये सारा का सारा इनका ओवरऑल रिकॉर्ड रहा है जो कि इन्होंने अपनी पूरी की पूरी जर्नी के दौरान जीता है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब आता है रिवीजन का टाइम, तो चलिए कल के क्वेश्चंस को इंपॉर्टेंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहला देखिए, over the alleged human right violations and recent coups, कौन सी कंट्री ने इथोपिया, माली, गिनी के साथ कट कर लिया ड्यूटी फ्री ट्रेड प्रोग्राम को? तो आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री है जो कि छठी कंट्री बनी to top hundred million COVID nineteen infections in January? The correct answer is France. Next question है, कौन सी कंट्री ने इंट्रोड्यूस किया है वर्ल्ड का पहला डुअल मोड व्हीकल जो कि रोड के साथ साथ रेल ट्रैक्स पर भी चल सकता है? ये डेवलप किया है जापान देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री ने लॉन्च किया है Inmarsat six F one communication satellite को? तो ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, ये जापान ने लॉन्च करी। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी कंट्री के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने डिस्कवर किया है 77 new species beneath Antarctica ice shelves? तो आंसर हो जाएगा जर्मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंट्री है जिसने वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन जो है वो खुलने जा रही है, जिसकी लंबाई टोटल 831 किलोमीटर्स होगी पूरी लेंथ में? तो ये कौन सी कंट्री है? China is the right answer.
अगला है यूरोपियन यूनियन रोटेटिंग प्रेसिडेंसी जनवरी में, ये प्रेसिडेंसी किसके पास रहेगी? तो देखिए आंसर हो जाएगा फ्रांस कंट्री के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी मिनिस्ट्री है जिन्होंने एक ड्राफ्ट रिलीज़ किया है नेशनल एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी पर? तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा इसे जारी किया गया। अगला question, who has inaugurated two colleges of art and science in Lakshadweep? तो vice president M Venkaiah Naidu ji ने इनका इनॉग्रेशन किया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट यूनिवर्सिटी की जो आधारशिला रखी है वो मेरठ शहर में रखी। इसके बाद है इन इंडिया जो वैक्सीनेशन है बच्चों का वो शुरू हुआ है, तो कौन से एज तक के लिए? तो 15 से लेके 18 इयर्स तक के एज बार के लिए। इसके बाद है कौन से स्टेट में eighty first all India industrial exhibition जिसका नाम है नुमाइश, इसको इनॉग्रेट किया गया है। आंसर इज़ तेलंगाना स्टेट। अगला क्वेश्चन है 43 ग्रोथ रेट के साथ कौन सा स्टेट है जिसने जीएसटी कलेक्शन में टॉप किया है दिसंबर महीने के? तो आंसर इज़ उड़ीसा। अगला question, who has been appointed as a secretary of ministry of steel? The answer is Sanjay Kumar Singh. Next question है, who has been appointed as the new chief executive officer of the Vistara airline? The answer is Vinod Kannan. Next question, Jammu Kashmir bank के एमडी और सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा बलदेव प्रकाश। इसके बाद में बिहार विभूति सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? The answer is Rohit Kumar को सम्मानित किया गया। सुशीला देवी अवार्ड किसे मिला है? तो अनुकृति उपाध्याय को उनका नोवेल है और नोवेल का नाम भी आपका ध्यान रखना है किंतसुगी। इस नोवेल के लिए उनको सुशीला देवी अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से पाकिस्तानी प्लेयर हैं जिन्होंने अपनी रिटायरमेंट की बात करी है इंटरनेशनल क्रिकेट से? तो मोहम्मद हाफिज़ उनका नाम है। तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। अब आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था देखिए कि बैक टू वर्क स्कीम ये किसने शुरू करा, तो आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया राजस्थान ने। सेकंड क्वेश्चन था चेनानी नासरी टनल का जो नाम है वो अब क्या हो गया है? Doctor Shyama Prasad Mukherjee tunnel. GST से क्वेश्चन पूछा था मैंने, देखिए पहली कंट्री जिसने जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया था वो है फ्रांस 1954 में, और इंडिया में ये फर्स्ट जुलाई 2017 को इम्प्लीमेंट हुआ था। तो क्वेश्चन के आंसर आज देखते हैं। आज जितेंद्र राउत और अभिषेक सिंह के कमेंट। वेरी गुड स्टूडेंट्स, आप सभी भी बहुत अच्छे आंसर करते हैं, जो लोग भी आंसर्स करते हैं रेगुलरली।
आज के क्वेश्चन देखिए क्या है, Who has taken over as a twenty fourth chief of Indian Coast Guard. अगला क्वेश्चन, किस देश ने ब्रिक्स देशों की जो, अ, फाइनेंस मिनिस्टर और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की मीटिंग हुई थी इसकी मेजबानी की? तो ये दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए हैं। मैं आशा करती हूँ कि आज की वीडियो का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ आया होगा और जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट यहाँ पे आपको बताए जाते हैं उनको भी आप साथ ही साथ में रिवाइज़ करते चलें। चलिए आप लोगों से मुलाकात होगी अनदर वीडियो में। Thank you so much for watching this video.